हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे सेक्टर के stocks के बारे में। बेसिकली चीज़ें आज जो लोगों ने प्रेडिक्ट करी थी ना, बिल्कुल उसका उल्टा हुआ है। यानी कि आज लोगों ने प्रेडिक्शन करी थी आज के दिन काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी ओवरऑल मार्केट में भी देखने को मिलेगी और ये जो stocks हैं, जो रेलवे के stocks हैं, साथ के साथ रिन्यूएबल एनर्जी की stocks हैं, फिर बैंकिंग stocks हैं, इनमें आपको एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल जाए। क्योंकि एक फैसला ही ऐसा निकल के आया था कि इंडिया ने जो है फोर ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी जो है वो पहला माइलस्टोन अचीव कर लिया है। फाइव ट्रिलियन का यहाँ पर जो एम था फोर तो कर ही लिया है, लेकिन चीज़ें ऐसा हुई नहीं। इस वीडियो में जानेंगे कि आखिर आईआरएफसी और आरवीएनएल के लिए क्या कुछ चीज़ें आगे हो सकती हैं। एक रिपोर्ट के जरिए देखेंगे कि टारगेट क्या है और यहाँ से और भी बहुत सारी इंटरेस्टिंग अपडेट्स हैं। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए, सारी चीज़ अच्छे से समझ में आएगी। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा। आईआरएफसी में आज के दिन की क्लोजिंग है नेगेटिव 1.04% की गिरावट के साथ 76.10 पर शेयर की क्लोजिंग है। 78.50 का आज इसने हाई भी बनाया। मोस्टली stocks का आज के दिन का पैटर्न यही नजर आ रहा है, ओपन हो रहे हैं पॉजिटिव वे में और फिर उसके बाद ड्रास्टिक आपको डाउनसाइड मूवमेंट देखने को मिल रहा है और क्लोजिंग तक वो डाउनसाइड मूवमेंट ही देखने को मिल रहा है। 77.40 पर ओपन हुआ था, 78.50 तक गया था, लेकिन क्लोजिंग हुई है 76.10 के पास। डायरेक्टली रिपोर्ट पर लेकर चलता हूं। एक रिपोर्ट निकल के आ रही है कि क्या यहां से आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में पोजीशन बनानी चाहिए या फिर नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि करेक्शन वगैरह तो आपको यहां पर देखने को मिल ही रहा है। आप यहां पे देख पा रहे होगे कि जो स्टॉक है वो काफ़ी टाइम से कंसोलिडेशन फेज़ में चल रहा है, कि एक टाइम वाइज करेक्शन फेज़ में चल रहा है, लेकिन परफॉर्मेंस जो रहा है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। आप यहाँ पे एक चीज़ ये भी देख पा रहे होगे कि यहाँ पे मेंशन किया गया है कि एक बेहतरीन रिटर्न्स यहाँ पे दिए लगभग 130% के आसपास के लास्ट 180 दिनों में। तो यहाँ से चीज़ें जो बताई जा रही हैं वो यही है कि ओवरऑल माहौल तो चलो कंसोलिडेशन का है, लेकिन चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिव हैं। जो भी लोग इसमें थोड़ा सा भी टाइम दे पाएंगे, ये मैं पहले भी आपको बोलता था जब, जब ये शेयर पच्चीस छब्बीस पर ट्रेड करता था कि आईआरएफसी आपके पेशेंस लेवल को तो बहुत टेस्ट करने वाला है। फिर चाहे आप मुझे गाली दो या फिर स्टॉक को गाली दो, लेकिन रिटर्न्स तो बनेंगे, पैसा भी बनेगा, लेकिन जिन्होंने भी पेशेंस दिखा दिया उनका यहाँ पे पैसा बनेगा, अदरवाइज लोग बस फ्रस्ट्रेट होंगे। तो इसमें भी यही सिनेरियो है, कंसोलिडेशन फेज काफ़ी टाइम से चल रहा है, शेयर वही 70 से 80 के रेंज के बीच में चलते हुए नजर आ रहा है, लेकिन पैसा यहाँ पे बनेगा, लेकिन टाइम आपको ज़रूर देना पड़ेगा। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, तो आप यहाँ पे देख पा रहे होगे एक रिपोर्ट आई है जिसमें अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मेंशन है कि और एसबीआई लाइफ समेत इन शेयर में आ सकती है तेजी, ना चूके मुनाफा कमाने का मौका। यानी कि अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि पिछले हफ्ते बीएसई के जो सेंसेक्स है उसमें एक अच्छा खासा उछाल दर्ज किया। इस तेजी का लाभ अगर आप देखोगे तो Reliance Industries, TCS, HDFC bank, Infosys, Hindustan Unilever, ITC और भारतीय एयरटेल को हुआ। आज अगर आप यहाँ पे देखोगे तो टाटा इन्वेस्टमेंट और आईआरएफसी के शेयर में तेजी बन सकती है। टाटा इन्वेस्टमेंट में ऑलरेडी तेजी आ चुकी है आज के दिन, टॉप गेनर भी रहा है, लेकिन अब बारी है आईआरएफसी की। इन शेयरों में दिख रही है तेजी, यानी कि अगर आप टेक्निकल फ्रंट से बात करो एमएसीडी के थ्रू तो यहाँ पे आप देखो Tata investment, Indian railways finance corporation यानी कि IRFC, HDFC AMC, Birla corporation, Rainbow children's Medicare और मारिको जैसे शेयर में तेजी देखने को मिल सकती है। एमएसीडी को अगर आप यहाँ पे ट्रेडेड सिक्योरिटीज या इंडेक्स में ट्रेंड रिवर्सल के संकेत के लिए जाना जाता है। जब एमएसीडी सिग्नल लाइन को पार करता है तो यह एक तेजी का संकेत देता है। यह दर्शाता है कि शेयर की कीमत में ऊपर की ओर गति देखी जा सकती है। इसी तरह यह मंदी के भी संकेत देता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आईआरएफसी में एक चीज़ें पॉजिटिव बनते हुए नज़र आ रही हैं। लेकिन टारगेट क्या है, एग्जैक्ट टारगेट कहाँ तक जा सकता है? तो अगर हम जतिन गेड़िया के माने, जो कि आपको बीएनपी परिवास के या फिर शेयर खान के नाम से आप जो जानते हो, वहाँ पे टेक्निकल रिसर्च एनालिस्ट नज़र आते हैं, तो इन्होंने बोला है कि मीडियम टर्म में शेयर जो है वो अच्छे खासे रिटर्न्स दिखाते हुए नज़र आ रहा है। लगभग 92 पर तो ये डेफिनेटली पहुंचेगा, लेकिन एक बारी इस जोन को पार कर जाता है, यहाँ से ब्रेकआउट आ जाता है, तो शेयर 120 से 125 रुपये की रेंज में बहुत ही ईजिली जा सकता है। यानी कि एक बड़े टारगेट तो आईआरएफसी के लिए ऑलरेडी सेट हैं, जहां से 120 से 125 रुपए तो ऐसे ही दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे ये भी बताया गया है कि जब सितंबर 2023 की बात करें तो शेयर जो है वो 92 से 65 की रेंज के बीच में मूव करता था और उसके बाद एक बहुत बेहतरीन रिटर्न्स भी देखने को मिले थे। लेकिन अब क्या है कि यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो चुका है, अब शेयर जाते हुए नजर आ रहा है 92 के लेवल पर, और वो अगर एक बारी क्रॉस हो गया तो डेफिनेटली 120 से 125 रुपए के लेवल आपको देखने को मिलेंगे। ये बात हो गई यहाँ पे आईआरएफसी के बारे में। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं आरवीएनएल के बारे में भी। आरवीएनएल में भी आज के दिन गिरावट थी और सेम मूवमेंट वही जो मैंने आपको बताया, जो मैंने आपको येस बैंक में भी शो कराया था, सुजलॉन में भी शो कराया है, वही यहाँ पे आईआरएफसी में भी है और यहीं आरवीएनएल में भी है कि ओपन हुआ था 167 पे और 169 तक हाई गया, उसके बाद लो बना और अपने लोएस्ट की तरफ ही क्लोजिंग देते हुए नजर आया। लगभग एक सौ पैंसठ यानी कि 164.90 पर क्लोजिंग है, 1.17% की गिरावट के साथ।
अब ये शेयर कहीं से भी नहीं लगता है कि अगर इसमें गिरावट भी होती रहती है ना तो भी कोई दिक्कत नज़र नहीं आती है। हाल ही में अगर आप देखोगे तो इसको ट्रिपल ए की रेटिंग असाइन कर दी केयर एज ने, जो कि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक मतलब सेकंड हाईएस्ट रेटिंग है, इससे ऊपर ट्रिपल ए प्लस ही होता है। और ट्रिपल ए पे भी अगर आप आ जाओगे तो बिल्कुल ज़ीरो डिफ़ॉल्ट वाला सिनेरियो होता है कि इनके जो भी डेट इंस्ट्रूमेंट्स होंगे उनमें डिफ़ॉल्ट के चांसेस लगभग ना के बराबर हैं। तो जब ऐसी रेटिंग मिल जाएगी तो इनका आप सोचो कि मार्केट से पैसा कभी भी जितना चाहें उतना उठा सकते हैं। फिर अगर आप देखो तो एक और न्यू खबर निकल के आई कि जो इंडियन रेलवेज़ है वो आने वाले पाँच साल में लगभग तीन हज़ार नई ट्रेन चलाने वाला है। ये जब खबर निकल के आई थी मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया था, लेकिन आप यहाँ पे मैं जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूँ कि अगर तीन हज़ार नई ट्रेन यहाँ पे चलेंगी तो ये सारे stocks कवर हो जाएंगे। इसमें I R F C भी रहेगा, आर बी एन एल भी रहेगा, रेलटेल भी रहेगा, टीटागढ़ वैगन भी रहेगा, इरकॉन भी रहेगा। और जब ये सारे stocks या कंपनीज मिलकर काम करेंगी डेफिनेटली फ़ायदा होगा, शेयर का मोमेंटम बनेगा, शेयर ऊपर की तरफ जाएगा और इन सब की जो फाइनेंसिंग करेगा वो I R F C करेगा, तो इनडायरेक्टली बेनिफिट उसको भी मिलेगा, उसका भी शेयर ऊपर जाने के पूरे चांसेस बनते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसे ही बहुत सारी खबरें निकल के आती रहती हैं कि आज ये प्रोजेक्ट्स है, आज ये कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है, आज ये यहाँ पे ऑर्डर मिल गया है और उसका फ़ायदा आपको शेयर के प्राइस में देखने को मिलता है। थोड़ी बहुत गिरावट आए तो उससे पैनिक बिल्कुल भी मत हुआ करो, इवन उसको आप एज अ अपॉर्चुनिटी भी देख सकते हो। आप अपना एक विज़न बनाओ कि इससे इस टाइम तक मुझे इन्वेस्टमेंट करना है और ये मेरा रिटर्न क्राइटेरिया है कि मैंने सेट कर लिया कि मुझे पचास परसेंट के रिटर्न चाहिए, अब उसमें एडिशनल रिटर्न आ गए तो, तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आए तो वो दूसरे स्टॉक से कवर कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।